हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है EDUCATION BITE पर। कैसे हो आप सभी? मुझे उम्मीद है कि आप सब एकदम बढ़िया होंगे। मैं आपकी Deled 1st semester की science की क्लास लेकर के आई हूँ और science की जो आपकी लास्ट क्लास थी उसमें हमने जो टॉपिक आपका शुरू किया था, टॉपिक क्या आपका नया चैप्टर जो फर्स्ट चैप्टर था वो मैंने स्टार्ट किया था, जो था आपका सजीव वस्तुएँ। उम्मीद है कि आपने उस क्लास को देख लिया होगा। अगर आप लोगों ने ये क्लास अभी तक नहीं देखी है तो चैनल पर जाकर आप इस क्लास को देख सकते हैं, ठीक है। सजीव वस्तुएँ जो आपका चैप्टर था, इस चैप्टर में मैंने आपको बताया था कि आपको टोटल चार टॉपिक पढ़ने हैं। कौन-कौन से? तो पहला आपका टॉपिक था सजीव व निर्जीव वस्तुएँ, जो मैं आपको लास्ट क्लास में कंप्लीट करा चुकी हूँ, ठीक है। इसके बाद आपका टॉपिक था नेक्स्ट प्राकृतिक व मानव निर्मित वस्तुएँ। इस टॉपिक को भी मैंने लास्ट क्लास में कंप्लीट करा दिया है। आज हम इसका जो थर्ड टॉपिक है वो शुरू करेंगे और जो है आपका पौधे व जंतु। और पौधे व जंतु के बाद हम आपका जो फोर्थ टॉपिक है अनुकूलन, उसको भी आज की क्लास में हम कंप्लीट करेंगे, ठीक है। तो चलिए मैं शुरू करती हूँ आपकी आज की क्लास। तो पहला टॉपिक इसमें आपका रहने वाला है पौधे व जंतु, यानी कि प्लांट्स एंड एनिमल्स, ठीक है। चलिए, तो इसमें आपको सिर्फ दो ही चीज़ें पढ़नी है कि पौधे व जंतुओं में क्या-क्या समानताएं होती हैं, यानी कि क्या-क्या सिमिलरिटीज़ हैं और क्या-क्या इसमें भिन्नताएं होती हैं, क्या मतलब पौधे किस प्रकार से जंतुओं से अलग हैं और जंतु किस प्रकार से पौधों से अलग हैं। तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे पौधे व जंतुओं में क्या समानताएं होती हैं। तो पहली समानता है कि भोजन, यानी कि पौधों को भी कहीं ना कहीं ऊर्जा के लिए, अपनी ग्रोथ के लिए, अपने विकास के लिए भोजन की आवश्यकता पड़ती है। सेम जंतुओं को भी अपने विकास के लिए, अपने ऊर्जा के लिए भोजन की आवश्यकता पड़ती है। भोजन ग्रहण करेंगे, वहीं से उनको अपना कार्य करने के लिए एनर्जी प्राप्त होती है, ठीक है। तो जंतुओं को भी भोजन की आवश्यकता पड़ेगी, पौधों को भी। नेक्स्ट है श्वसन। पौधे भी श्वसन करते हैं, क्योंकि मैंने आपको बताया था लास्ट क्लास में जितनी भी सजीव वस्तुएँ हैं, सजीव वस्तुएँ जीवित रहने के लिए क्या करती हैं, श्वसन की क्रिया करती हैं। श्वसन की क्रिया के अंतर्गत होता है कि सांस लेना, यानी कि ऑक्सीजन को ग्रहण करना और कार्बन डाइऑक्साइड गैस को बाहर निकालना। ये प्रोसेस आपकी जंतुओं में रहती है, जिसके अंतर्गत जब ऑक्सीजन गैस को हम ग्रहण करते हैं तो अंदर वो हम जो हमने भोजन लिया हुआ है उसके साथ रिएक्ट करके, ग्लूकोज के साथ रिएक्ट करके कार्बन डाइऑक्साइड बनाती है और उस प्रोसेस में एनर्जी निकलती है। वही एनर्जी से क्या होता है, हम वर्क कर पाते हैं, ठीक है। तो पौधे भी कहीं ना कहीं श्वसन की क्रिया करते हैं और सेम श्वसन की क्रिया जंतु भी करते हैं जीवित रहने के लिए। तो ये भी सिमिलरिटीज़ है, पौधों में भी श्वसन होता है, जंतुओं में भी होता है। नेक्स्ट है उत्सर्जन। उत्सर्जन की क्रिया पौधे भी करते हैं और जंतु भी करते हैं उत्सर्जन, ठीक है। कोई भी जीव जंतु हो, सभी उत्सर्जन की क्रिया करते हैं। उत्सर्जन का मतलब क्या है कि जो भी आपका, अ, वेस्ट पदार्थ है उसको बॉडी से बाहर निकालना, ठीक है। जैसे पसीने के रूप में पसीना भी क्या है, एक उत्सर्जी पदार्थ है। कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकल रही, ये भी क्या है, उत्सर्जी पदार्थ है, ठीक है। और सेम पौधों में भी होता है उत्सर्जन, जैसे रबर मैंने आपको कल एग्जाम्पल बताया था।
इसके बाद है वृद्धि। तो वृद्धि की क्रिया पौधों में भी होती है और जंतुओं में भी होती है। पौधा देखिए कितना छोटा सा होता है, अगर हम किसी प्लांट को लगाएं बहुत छोटा होता है, धीरे धीरे क्या होता है वृद्धि होकर के बहुत बड़ा हो जाता है। सेम ऐसे जंतु बहुत छोटा सा जीव होता है, धीरे धीरे क्या होता है बड़ा हो जाता है वो, तो इस यानी कि उसमें क्या हो रहा है वृद्धि हो रही है। प्रजनन की बात करते हैं नेक्स्ट। तो प्रजनन पौधों में भी होता है, जंतुओं में भी होता है। प्रजनन का मतलब क्या है, अपने ही समान नए जीव की उत्पत्ति करना, अपने समान एक नए जीव की उत्पत्ति करना ही कहलाता है प्रजनन। तो पौधों में भी प्रजनन होता है, पौधे भी अपने जैसे ही नए पौधे की उत्पत्ति करने की क्षमता रखते हैं, ठीक है। इसके बाद आती है संवेदनशीलता। तो संवेदनशीलता का गुण पौधों में भी पाया जाता है, पौधे भी संवेदनशील होते हैं और जंतु भी होते हैं। जैसे छुईमुई के पौधे का एग्जाम्पल दिया था कि जब उसको टच करते हैं तो उसकी पत्तियां आपस में बंद हो जाती हैं, क्लोज हो जाती हैं, जिसको टच मी नॉट के नाम से भी हम जानते हैं। तो छुईमुई संवेदनशीलता प्रकट करता है। जंतुओं की बात करें तो जंतु भी संवेदनशीलता को प्रकट करते हैं। जैसे मैंने एग्जाम्पल दिया था, कोई गर्म वस्तु आपके पास आ रही है या कोई बहुत ही चुभने वाली कोई वस्तु आ रही है तो एकदम से हम हाथ को या पैर को पीछे हटाते हैं, खींचते हैं अपनी तरफ, तो वही क्या है संवेदनशीलता को प्रकट करता है। इसके बाद आता है अनुकूलन का गुण। तो अनुकूलन जो है वो पौधे भी प्रकट करते हैं अनुकूलन, और जंतु भी करते हैं। अनुकूलन क्या होता है, तो पर्यावरण के साथ में जैसा वातावरण मिलता है जीव उसी वातावरण में रहने के लिए कोई ना कोई विशेष लक्षण एक उत्पन्न कर लेता है अपने शरीर में, वही कहलाता है अनुकूलन। जैसा वातावरण है उसी वातावरण में रहने के लिए। अनुकूलन को अभी हम डिटेल में भी पढ़ेंगे, आज ही पढ़ेंगे। वातावरण में रहने के लिए विशेष लक्षण उत्पन्न करना, विशेष लक्षण उत्पन्न करना ही कहलाता है अनुकूलन की क्रिया। अनुकूलन पौधों में भी होता है और जंतुओं में भी होता है। तो ये रही इनकी सिमिलरिटीज़। इसके बाद आते हैं जंतुओं और पादपों में क्या-क्या भिन्नताएं होती हैं। तो सबसे पहली भिन्नता रहेगी भोजन की। भोजन की भिन्नता क्यों है? बस एक ही चीज़ अलग है कि जो पौधे होते हैं वो अपना भोजन स्वयं बनाते हैं, जबकि जंतु अपना भोजन स्वयं नहीं बनाते हैं। ये या तो पौधों पर डिपेंड रहेंगे या फिर किसी अन्य जीव जंतु पर डिपेंड रहते हैं। इसीलिए यहाँ पर ये क्या आ जाती है, भिन्नता के अंतर्गत आ जाता है। या तो ये अपना भोजन खुद बनाएंगे या किसी हरे पेड़ पौधे या अन्य जीव पर निर्भर रहते हैं। इसीलिए हम पौधों को स्वपोषी बोलते हैं और जंतुओं को परपोषी बोलते हैं, क्योंकि पौधे अपना भोजन स्वयं बना रहे हैं इसीलिए वो स्वपोषी कहलाते हैं, और जंतु अपना भोजन स्वयं नहीं बना पाते, दूसरे पर डिपेंड है। पर, पर का अर्थ होता है दूसरा, पर मीन्स होता है दूसरा, इसीलिए हम इनको परपोषी बोलते हैं। क्लियर है? इसके बाद आते हैं गति। तो देखो पौधों में गति नहीं होती, पौधे एक ही स्थान पर स्थिर रहते हैं, पौधे गति नहीं करते हैं, जबकि जंतु एक स्थान से दूसरे स्थान पर आसानी से गति कर सकते हैं। अभी आप अपने से एग्जाम्पल ले, ले लीजिए, आप जिस रूम में बैठ, बैठे हैं अभी देख रहे हैं क्लास को, थोड़ी देर बाद आप उठ के किसी दूसरे कमरे में चले जाएंगे या मार्केट चले जाएंगे, तो ये भी चीज़ें क्या हैं, गति कर रहे हैं ना। ऐसी कोई भी जीव जंतु हो, गाय भैंस बकरी को ले लीजिएगा, वो भी क्या है एक स्थान से दूसरे स्थान पर आसानी से गति कर सकती हैं।
नेक्स्ट है कोशिकीय संरचना। अगर कोशिकीय संरचना की बात करें तो पादप और जंतु कोशिका भी मैं आपको यहाँ बताऊंगी, नेक्स्ट आपका यही टॉपिक है। तो कोशिका जो होती है, देखिए मैं आ, आपको बताया था कि जो सजीव वस्तुएं होती हैं उनके निर्माण की एक सूक्ष्म इकाई होती है, वो क्या कहलाती है? कोशिका। तो बस वही यहाँ पर है डिफरेंस। जो पादप कोशिका होती है यानी कि जो पौधों की कोशिका होती है, पौधों की कोशिकाओं में कोशिका भित्ति सेल वॉल पाई जाती है, जबकि जंतु कोशिका में सेल वॉल नहीं पाई जाती। बस इतना सा याद रखना, कोशिका भित्ति को हम बोलते हैं सेल वॉल, ठीक है। यही डिफरेंस है इनकी कोशिकीय संरचना में, ठीक है। संवेदना की बात करते हैं तो पौधे थोड़े मतलब पौधे बहुत कम संवेदना प्रकट करते हैं, जबकि जंतु बहुत अधिक संवेदना प्रकट करते हैं। तो ये इनमें रहेगा डिफरेंट। आगे बढ़ते हैं अगले टॉपिक पर, पादप व जंतु कोशिका में अंतर। ये most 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 important topic है, इसको अच्छे से तैयार कर लो। यहाँ से आपका एमसीक्यू क्वेश्चन पूछ लेते हैं, नहीं तो कभी कभी अंतर भी पूछ लिया जाता है। पादप कोशिका व जंतु कोशिका में क्या अंतर है? तो पहला अंतर देखिएगा, पादप कोशिका का आकार अनिश्चित रहता है, कोई फिक्स आकार नहीं है, जबकि जंतु कोशिका का आकार कैसा होता है? निश्चित होता है। इसके बाद सेकेंड पॉइंट है कोशिका भित्ति यानी कि सेल वॉल। सेल वॉल जो है वो केवल और केवल पादप कोशिका में ही पाई जाती है। किसमें पाई जाती है? केवल पादप कोशिका में सेल वॉल पाई जाती है, जंतु कोशिका में सेल वॉल यानी कि कोशिका भित्ति नहीं पाई जाती है। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये, 2022 में यही पूछा गया था, यहाँ पर डेट गलत डल गई है, 2022 में ही पूछा गया था कोशिका भित्ति किसमें पाई जाती है, ठीक है। इसके बाद हम बात करते हैं हरित लवक। हरित लवक जिसको क्लोरोप्लास्ट बोला जाता है, क्लोरोफिल भी इसको बोला जाता है। ये जो क्लोरोफिल है ये किसमें पाया जाता है? तो सीधी सी बात है, आपने देखा होगा पेड़ पौधे कैसे रंग के दिखाई देते हैं, हरे रंग के दिखाई देते हैं। इसीलिए जो क्लोरोप्लास्ट है, क्लोरोफिल है, वो किसमें पाया जाएगा? पेड़ पौधों में पाया जाता है, यानी कि पादप कोशिका में पाया जाता है, जंतु कोशिका में नहीं पाया जाता। समझ में आ गया? जो हरित लवक है वो किसमें पाया जाता है? पादप कोशिका में, जंतु कोशिका में नहीं पाया जाता है। प्लास्टिड्स की बात करते हैं तो प्लास्टिड को ही हम लवक बोलते हैं, ठीक है। लवक कई प्रकार के होते हैं, वर्णी लवक, अवर्णी लवक, उसी में आपका एक आता है हरित लवक, ठीक है। तो प्लास्टिड्स के अंतर्गत ही हरित लवक आता है, तो प्लास्टिड्स को भी याद रखना, यानी कि लवक, इसको लवक बोला जाता है। ये किस में पाए जाते हैं? ये पाए जाते हैं केवल और केवल पादप कोशिका में, जंतु कोशिका में ये नहीं पाए जाते हैं, ठीक है। क्योंकि जंतु कोशिकाएं कलर को प्रदर्शित नहीं करती हैं। और आपने देखा होगा जितने भी पौधों की बात करते हैं, फलों को भी कहीं ना कहीं रंग प्रदान होता है, जैसे टमाटर हरे कलर का है, तो ये सारी चीज़ें वहीं से आती हैं, लवक से ही, ठीक है। सेंट्रोसोम की बात करते हैं तो सेंट्रोसोम इकलौती ऐसी चीज़ है जो कहाँ पाई जाती है, इसको तारक काय बोला जाता है सेंट्रोसोम को हिंदी में। इसकी हिंदी भी मैं यहाँ पर लिख देती हूँ, तारक काय। सेंट्रोसोम केवल और केवल किस में पाया जाता है? जंतु कोशिका में पाया जाता है। सेंट्रोसोम जंतु कोशिका में पाया जाता है, पादप कोशिका में नहीं पाया जाता है। कंपेयर करके लर्न करोगे तो ज़रूर चीज़ें याद रहेंगी। इसके बाद रसधानी यानी कि वैक्यूल, ये बड़ी होती है पादप कोशिका में और छोटी होती है जंतु कोशिका में। तो एक बार फटाफट से डिफरेंस देख लेते हैं।
पादप कोशिका का आकार जो है वो कैसा होता है? अनिश्चित होता है, जबकि जंतु कोशिका का आकार निश्चित होता है। इसके बाद पादप कोशिका में कोशिका भित्ति पाई जाती है, जबकि जंतु कोशिका में कोशिका भित्ति नहीं पाई जाती। इसके बाद हरित लवक की बात करें तो हरित लवक पादप कोशिका में पाया जाता है, जंतु कोशिका में नहीं पाया जाता है। प्लास्टिड्स यानी कि लवक की बात करते हैं तो लवक भी जन पादप कोशिका में पाए जाते हैं, जंतु कोशिका में नहीं पाए जाते हैं। सेंट्रोसोम की बात करें तो सेंट्रोसोम पादप कोशिका में नहीं पाए जाएंगे और जंतु कोशिका में पाए जाते हैं। वैक्यूल यानी कि रसधानी, ये पादप कोशिका में बड़ी होती है और जंतु कोशिका में छोटी होती है। अब यहाँ पर फटाफट से इनका चित्र देख लीजिएगा, वैसे तो बनाने को नहीं आता है बट फिर भी एक बार देख लीजिएगा। ये रही आपकी जंतु कोशिका, माइटोकॉन्ड्रिया ये आपका पादप कोशिका में भी आपको देखने को मिलेगा। एक चीज़ देखो, रसधानी यहाँ पर छोटी है और यहाँ पर रसधानी वैक्यूल थोड़ी बड़ी मिलेगी देखने को, ठीक है। इसके बाद हम बात करते हैं आ, क्या कहते हैं सेंट्रियोल यानी कि सेंट्रोसोम, यहाँ आपको देखने को मिलेगा, इसमें नहीं होते हैं, ठीक। इसके बाद बात करते हैं हरित लवक, आपको हरित लवक पादप कोशिका में देखने को मिलेंगे, जंतु कोशिका में हरित लवक देखने को नहीं मिलेगा। और प्लास्टिड्स इन जो है आपका वो लवक जो है वो लवक के अंतर्गत ही आता है, ठीक है, लवक के अंतर्गत ही आते हैं क्या, हरित लवक, ठीक है। लवक दो भागों में बटे हैं, वर्णी लवक, अवर्णी लवक, और वर्णी लवक में ही आपका हरित लवक आता है। क्लियर है चीज़ें? चलिए तो आगे बढ़ते हैं। हम्म नेक्स्ट आते हैं आपके सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक पर, क्या रहेगा, अनुकूलन, ठीक है। सबसे इंपॉर्टेंट रहने वाला है अनुकूलन इस सेमेस्टर के लिए, घुमा घुमा के यहाँ से क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। अनुकूलन को इंग्लिश में बोलते हैं अडेप्टेशन। दो प्रकार से क्वेश्चन आता है, या तो अनुकूलन किसे कहते हैं ऐसे पूछा जाएगा, या फिर ये पूछ सकते हैं कि मरुस्थल पर रहने वाले जीवों में किस प्रकार से अनुकूलन होता है, इस टाइप से क्वेश्चन आता है। तो पहले हम बात करते हैं अनुकूलन क्या होता है। अनुकूलन जो है उसको इंग्लिश में हम बोलते हैं अडेप्टेशन, और ये शब्द जो है वो लैटिन भाषा के अडेप्टेयर शब्द से बना लिया गया है, और इस अडेप्टेयर शब्द का अर्थ होता है योग्य बनना, यानी कि उसके हिसाब से जैसे जो भी वातावरण है उस वातावरण के योग्य बनना, ये इसका शाब्दिक अर्थ हो गया। अब हम बात करते हैं कि अनुकूलन आखिर होता क्या है, अनुकूलन का मतलब क्या है। तो अनुकूलन का मतलब है कि जीव जंतु जिस वातावरण में रहते हैं उनका शरीर भी उसी वातावरण में जीने के लिए एक विशेष लक्षण उत्पन्न कर लेता है, और ये लक्षण कहीं ना कहीं उनके रंग में हो सकता है, रूप, आकार, संरचना या उनके स्वभाव में होते हैं, इसी को बोलते हैं अनुकूलन, ठीक है। इसी का इसी को क्या बोला जाता है, अनुकूलन। यानी कि जीव जंतु जो जिस एरिया में रह रहा है, जैसे कोई जीव कहाँ रह रहा है, ध्रुवीय प्रदेशों में रह रहे हैं, ध्रुवीय यानी कि जहाँ बहुत ज़्यादा बर्फ़ पड़ रही है, तो उनका शरीर कहीं ना कहीं उस बर्फीले स्थान पर रहने के लिए अपने शरीर की संरचना में कुछ ना कुछ अंतर करता है। क्या अंतर होता है वहाँ के जीवों में कि उनके शरीर पर काफ़ी लंबे लंबे बाल पाए जाते हैं, त्वचा पर मोटी परत पाई जाती है वसा की, जिससे क्या होता है आसानी से वो वहाँ पर सर्वाइव कर पाएंगे। अगर वो कोई विशेष लक्षण उत्पन्न नहीं करेंगे तो कहीं ना कहीं क्या होगा, उस वातावरण में वो रह नहीं पाएंगे, ठीक है।
तो उस वातावरण में अगर उन्हें जीवन व्यतीत करना है, सर्वाइव करना है, जीवित रहना है, तो कहीं ना कहीं उन्हें अपनी बॉडी में क्या करना पड़ेगा, कुछ ना कुछ बदलाव लाने पड़ेंगे, और यही कहलाता है अनुकूलन। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं। अनुकूलन जो है वो मैं आपको तीन प्रकार से पढ़ाऊंगी। पहले, क्योंकि आपको पता है जो भी पृथ्वी है उस पर जो जीव जंतु हैं वो किस प्रकार से बटे हैं, तीन प्रकार से। एक तो जल में रहने वाले, वायु में रहने वाले यानी कि जो उड़ते हैं आकाश में वो, और तीसरे क्या है, स्थल पर रहने वाले। पौधे भी ऐसे ही हैं, जल में रहने वाले, स्थल पर रहने वाले। तो इसी प्रकार से मैंने इनको बांटा हुआ है। तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे जलीय अनुकूलन। जलीय अनुकूलन आप देख पा रहे हैं 2016, 17, 18 तीनों में ही पूछा गया था। तो जलीय अनुकूलन सबसे पहले हम जीव जंतुओं की बात करते हैं। जलीय जीव जैसे आपकी मछली हो गई, ऑक्टोपस हो गया, ये सारे जीव जो होते हैं। तो जलीय जो वातावरण में जीव जंतु रहते हैं उनमें जल में रहने के लिए जलरोधी शल्क पाए जाते हैं उनकी बॉडी पर, ठीक है। साथ साथ इनमें सांस लेने के लिए, श्वसन करने के लिए गलफड़े पाए जाते हैं। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, पूछा जाता है ये कि किसमें गलफड़े पाए जाते हैं, तो मछली, यानी कि वहाँ पर आपको ऑब्जेक्टिव में आ जाएगा कि निम्नलिखित में से किसमें गलफड़े पाए जाते हैं, मछली, गाय, कुत्ता या फिर आपका मेढक। तो वहाँ पर आपको सीधा सा आंसर देना है किसमें पाए जाते हैं, मछली में पाए जाते हैं, ठीक है। और इनका शरीर जो जलीय जीव होते हैं इनका शरीर कैसा होता है, धारा रेखित होता है, और इसी वजह से ये क्या है, आसानी से तैर सकते हैं, ठीक है। तैरने में ये धारा रेखित शरीर इनकी सहायता करता है। एग्जाम्पल में आप लिख सकते हैं मछली, ऑक्टोपस, जो भी जलीय जीव के नाम याद आए वो आप यहाँ पर लिख सकते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं जलीय पौधों की। तो जो भी पेड़ पौधे जल में पाए जाते हैं उन पेड़ पौधों की जो बॉडी होती है, यानी कि त्वचा जो होगी वो कैसी होगी, कोमल व कमज़ोर होती है। उनका तना की आप बात कर सकते हैं, उनका जो तना होगा वो कोमल व कमज़ोर होगा। क्यों होता है? क्योंकि इनकी जो, इनके पौधे के जो भी भाग हैं उन सब पर एक प्रकार का ऊतक पाया जाता है जो कैसा होता है, मृदु ऊतक होता है। इसी वजह से ये क्या होते हैं, सॉफ्ट होते हैं। इन पौधों के पूरे के पूरे भाग पर एक जलरोधी मोम की परत पाई जाती है, जिससे क्या है, ये सड़ते नहीं हैं, ठीक है। पानी में अगर आप कोई चीज़ रख दें तो अगर बहुत टाइम बाद आप चाहें, अगर चाहें आप इस प्रैक्टिकल को करके देख भी सकते हैं, कोई लकड़ी आप तोड़ लीजिए, कोई पत्ता तोड़ लीजिए और आप उसको पानी में डाल दीजिए, अब आप उसको एक या दो दिन बाद देखें तो कहीं ना कहीं वो सड़ने लगता है, ख़राब होने लगता है। और जो जलीय जीव हैं वो तो चौबीस घंटे पानी में ही रहेंगे, तो सीधी सी बात है कुछ ना कुछ तो उन्हें करना पड़ेगा वो सड़ने से बचाने के लिए। इसीलिए उनकी उनकी जो भी उनके भाग हैं, पत्ती हो, तना हो, सब पर क्या पाई जाती है, एक मोम की परत पाई जाती है जो उन पौधों को सड़ने से बचाती है। साथ साथ इनकी पत्तियां जो हैं वो पतली व कटी फटी होती हैं और इनकी पत्तियों में क्या नहीं पाए जाते हैं, रंध्र नहीं पाए जाते, स्टोमेटा नहीं पाए जाते हैं। ये आपको स्थलीय पौधों में देखने को मिलेगा कि स्थलीय पौधे जैसे आपका नीम हो गया, अमरूद हो गया, ये जो पेड़ पौधे होते हैं इनमें रंध्र पाए जाते हैं, इनकी पत्तियों में छोटी छोटी ऐसे ऐसे छिद्र होते हैं, इसी को रंध्र या फिर स्टोमेटा बोला जाता है। यहीं से ये कार्बन डाइऑक्साइड गैस को ग्रहण करते हैं, ठीक है।
आगे एग्जाम्पल देख लीजिएगा जलीय पौधों के, सिंगाड़ा, जलकुंभी, कुमुदनी, हाइड्रिला, वेल्सनेरिया, ये सब एग्जाम्पल हैं। नेक्स्ट आते हैं वायवीय अनुकूलन पर। तो वायवीय अनुकूलन क्या होता है? वायवीय जंतुओं में उड़ने के लिए उनका शरीर एक विशेष प्रकार का अनुकूलन कर लेता है, वही वायु वायवीय अनुकूलन है। तो इसमें वायु में जो आपके हैं वो कीट पतंगे भी आ जाएंगे और बड़े बड़े पक्षी भी आ जाएंगे। तो पहले हम बात करते हैं कीट पतंगों की। कीटों में उड़ने के लिए उनका जो शरीर है बहुत छोटा व हल्का होता है। इनमें एयर होल्स पाए जाते हैं, श्वास रंध्र, यहाँ से ये श्वास भी लेते हैं, श्वसन की क्रिया इनकी यहीं से होती है। जैसे हमारे अंदर नाक पाई जाती है, ऐसे इनमें क्या होता है, एयर होल्स पाए जाते हैं। और इसमें हवा, एसी के द्वारा हवा अंदर जाती है, हवा भर जाती है तो इनकी बॉडी क्या हो जाती है, हल्की हो जाती है, जो कि इनको क्या होगा, उड़ने में सहायता करेगी। जैसे कि तितली, मक्खी, मधुमक्खी, कॉकरोच इत्यादि। तो ये कीट पतंगों में आ जाएंगे छोटे छोटे जीव। पक्षियों की अगर हम बात करते हैं तो पक्षियों का शरीर जो है वो नौकाकार होता है, यानी कि आकृति जो होगी वो कैसी होगी, कुछ ऐसी शेप में होती है, नौकाकार आकृति में होते हैं और धारा रेखित होता है। इनके आगे के जो पैर होते हैं, अग्रपाद होते हैं, वो पंखों में बदल जाते हैं। जैसे हमारे अग्रपाद हाथ हैं, वैसे ही उनके जो अग्रपाद हैं वो क्या होते हैं, पंखों में रूपांतरित हो जाते हैं, जो कि उड़ने में उनको सहायता कर करेंगे। और इन पक्षियों की जो वो हड्डी होती है वो कैसी होती है, खोखली होती है, ठीक है। अगर खोखली नहीं होगी तो कहीं ना कहीं क्या होगा, जो शरीर है वो भारी हो जाएगा, वो उड़ नहीं पाएंगे। जैसे तोता, कबूतर, कौआ, चिड़िया इत्यादि, ये सब पक्षियों में आ जाएंगे। अब हम बात करते हैं स्थलीय अनुकूलन की। तो स्थलीय अनुकूलन में आप तीन प्रकार से पढ़ेंगे। एक तो स्थल पर, जैसे आपके मैदानी भाग में जो पाए जाएंगे जंतु और जीव और पेड़ पौधे, दूसरे कहाँ पर मरुस्थलीय प्रदेशों वाले, और तीसरे पढ़ेंगे पर्वतीय क्षेत्रों वाले, ठीक है, कि पर्वतीय क्षेत्र पर जो भी जीव जंतु पाए जाते हैं उनमें क्या बदलाव होगा। तो स्थल पर रहने वाले जंतुओं में चलने के लिए चार पैर पाए जाते हैं मोस्टली सभी में, चाहे आप गाय को लें, चाहे भैंस को लें, चाहे घोड़े को लें, सभी में चार पैर पाए जाते हैं। जन अगर हम बात करें मनुष्य की, तो मनुष्य के अगर आप पूर्वजों को देखें तो वो भी कहीं ना कहीं कैसे चलते थे, चार पैरों पर ही चलते थे। फिर उन्होंने कहीं ना कहीं दो पैरों पर चलना सीखा। तो मनुष्य आपका उसी श्रेणी में धीरे धीरे क्या हुआ, विकसित होकर के आया हुआ है, ठीक है। और इन सभी जीवों में, स्थल पर रहने वाले सभी जीवों में एक विकसित श्वसन तंत्र पाया जाता है, जहाँ से वो सांस लेते हैं, ठीक है। श्वसन तंत्र में पूरा आपका आ जाएगा नासिका, फेफड़े, ये सब वगैरह, ठीक है। इसमें कौन कौन से जीव, तो गाय, भैंस, बकरी, घोड़ा, मनुष्य इत्यादि आप लिख सकते हैं। अब हम बात करते हैं स्थलीय पौधों की। तो स्थलीय पौधों की जो पत्तियां होती हैं और तना काफ़ी मजबूत होता है, जैसे पीपल, बरगद, नीम, अम, आम, अमरूद। अगर आप इनको देखो तो काफ़ी तना इनका कैसा रहता है, मजबूत रहता है, पत्तियां भी काफ़ी मजबूत रहती हैं, ठीक है। अब पत्तियों में क्या पाए जाते हैं, रंध्र यानी कि स्टोमेटा पाया जाता है।
ठीक है, स्टोमेटा पाया जाता है जहाँ से वाष्पोत्सर्जन की क्रिया, श्वसन की क्रिया इनमें चलती है और इनका जड़ तंत्र काफ़ी विकसित होता है, पूरा विकसित होता है। एग्जाम्पल में नीम, आम, अमरूद, पीपल, बरगद इत्यादि आप लिख सकते हैं। आगे हम बढ़ते हैं मरुस्थलीय पौधों में किस प्रकार से अनुकूलन होगा और जंतुओं में किस प्रकार से होगा। 2019 में पूछा भी गया था, इम्पॉर्टेंट भी है ये, क्योंकि शॉर्ट में कहीं ना कहीं ऑब्जेक्टिव में भी पूछ लेते हैं आपसे। मरुस्थलीय जो जंतु होते हैं इनकी त्वचा खुरदुरी होती है और इनके पैर जो हैं वो लंबे होते हैं तथा इनके जो तलवे होते हैं वो गद्दीदार होते हैं, गुदगुदे से होते हैं। ऊँट के तलवे आपने देखे होंगे, नहीं तो सुना तो होगा ही कि ऊँट के जो तलवे होते हैं वो कैसे गद्दीदार होते हैं, जिससे वो आसानी से रेत पर क्या है चल पाता है। गर्म रेत हो जाती है तो आसानी से उस पर चल पाएगा वो। ये रेगिस्तानी जीवों के जो गुर्दे होते हैं उनके मूत्र को गाढ़ा कर देते हैं, जिससे क्या होता है उनके शरीर से कम पानी उत्सर्जित होता है। एग्जाम्पल में लिख सकते हैं ऊँट को, क्योंकि आपको पता है मरुस्थल पर किस चीज़ की कमी रहती है, कहीं ना कहीं किसकी कमी होती है, पानी की कमी होती है। तो यहाँ पर जो भी जीव जंतु रह रहे होंगे तो उसका कम पानी में वो सरवाइव कर पाएँ, इस प्रकार से उनकी बॉडी में कहीं ना कहीं कुछ बदलाव हुआ हुआ है, वही उनका अनुकूलन है। ठीक है, बात करते हैं वहाँ के पौधों की। तो मरुस्थलीय पौधे जो होते हैं इसके बारे में काफ़ी क्वेश्चन पूछा जाता है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये। ठीक है, इसको हाईलाइट करके अपने नोट्स में ज़रूर लिखना। मरुस्थलीय जो पेड़ पौधे होते हैं उनका जो तना होता है वो होता है मांसल और चपटा तथा स्पंजी हो जाता है। क्यों स्पंजी होता है? क्योंकि तना कहीं ना कहीं भोजन बनाता है और भोजन को संग्रहित करता है, इसीलिए जो तना है वो इसका चपटा सा वो स्पंजी हो जाता है। ठीक है, और जल को भी ये अपने अंदर संजो के रखेगा, यानी कि एकत्रित करके रखेगा, संचय करके रखेगा, इसलिए स्पंजी हो जाता है ये। ठीक है, तो और इनमें क्या होता है, पत्तियाँ होती नहीं है तो तने से ही भोजन बनता है। ये चीज़ ध्यान रखना, क्योंकि आपको पता है कि पौधे में भोजन बनाने का काम कौन करता है, पत्तियाँ करती हैं, बट इनकी इनमें तो पत्तियाँ होंगी नहीं, क्योंकि पत्तियाँ अगर होंगी तो वाष्पोत्सर्जन की क्रिया होगी। पत्तियों में रंध्र पाए जाते हैं, उस रंध्र से वाष्पोत्सर्जन की क्रिया होती है। वाष्पोत्सर्जन की क्रिया में कुछ नहीं होता, सिर्फ इतना याद रखो सिंपल सा कि जो पेड़ पौधे जल को ग्रहण करते हैं उस जल को वो वाष्प के रूप में उत्सर्जित करते रहेंगे, वही क्रिया है वाष्पोत्सर्जन। वाष्प प्लस उत्सर्जन यानी कि वाष्पोत्सर्जन। ठीक है, अब चूंकि वहाँ पानी की कमी है और अगर वाष्पोत्सर्जन की क्रिया होती रहेगी तो अधिक पानी की आवश्यकता होगी, इसलिए वहाँ पत्तियाँ कांटों में रूपांतरित हो गई हैं। अब पत्तियाँ जब रही नहीं तो खाना कौन बनाएगा, फिर वहाँ पर जो भोजन बनाता है वो बनाता है तना। ठीक है, इसके बाद तना भोजन को संग्रहित भी करता है। इनकी जो पत्तियां हैं वो कांटों में बदल जाती हैं, जिसके द्वारा वाष्पीकरण यानी कि वाष्पोत्सर्जन की क्रिया बहुत कम होती है। इनका जड़ तंत्र है वो फैला हुआ है और बहुत ही गहराई तक जाता है। कुछ ऐसे हैं पेड़ पौधे जिनमें क्या होता है, अगर देखें तो वो पानी को काफ़ी नीचे गहराई तक स्टोर करते हैं और ऐसे मरुस्थल वाले एरिया, रेगिस्तानी एरिया, उनमें उन पौधों की जड़ों से जो है वो पानी को निकालते हैं। इनका जड़ तंत्र इतना काफ़ी गहराई तक ज़मीन में अंदर होता है, ठीक है। एग्जाम्पल में देख लीजिए, नागफनी, सतावर, घीकवार, ये सभी इसके उदाहरण हैं। इसके बाद हम बात करते हैं पर्वतीय क्षेत्रों में रहने वाले जंतु व पौधों की। पर्वतीय क्षेत्रों में रहने वाले जंतु के जो शरीर का रंग होता है वो सफ़ेद या फिर किसी हल्के रंग के होते हैं, वो सफ़ेद हो सकते हैं या किसी हल्के रंग के होंगे, ठीक है। ये गर्मियों व पतझड़ के दिनों में ही बहुत सारा भोजन खा लेते हैं या उसको एकत्रित करके रख लेंगे, ऊर्जा अपने अंदर स्टोर कर लेंगे, ताकि सर्दियों के दिनों में ये कई माह तक सोते रहते हैं, फिर ये भोजन वगैरह को ढूंढने के लिए नहीं निकलते, ठीक है। इनकी त्वचा के नीचे वसा की एक मोटी सी परत पाई जाती है जो कि क्या करती है, इनको गर्म रखने में यानी कि सर्दी से बचाने में सहायता करेगी। पौधों की अगर हम बात करते हैं पर्वतीय क्षेत्रों के, तो इनकी पौधों की लंबाइयाँ काफ़ी छोटी होती, कम होती है और इनकी पत्तियाँ जो हैं वो सुई की तरह नुकीली होती हैं और कुछ झुकी हुई होंगी इस तरीके, जैसे आपने क्रिसमस ट्री देखा होगा तो इस पर क्या है, बर्फ़ जब पड़ती है तो ये आसानी से बर्फ़ का जो भार है वो झेल पाती हैं और जो डालियाँ होती हैं, शाखाएँ होती हैं, वो टूटती नहीं हैं, ठीक है। इन क्या कहते हैं, पत्तियां नुकीली होंगी, बाष्पोत्सर्जन की क्रिया कम होगी। इन पत्तियों पर कोमल परत होती है जो वाष्पीकरण से बचाती है। पौधे पर अनेक शाखाएं होती हैं जो झुकी हुई होती है, बर्फ के भार को अन्य शाखाओं से बचाती है। जैसे मैंने आपको भी बताया है, इस तरीके से कहीं ना कहीं ये होता है दिखने में इस टाइप से। तो ये झुकी हुई होती हैं तो बर्फ़ अगर इन पे पड़ती है तो ये आसानी से गिर भी जाती है और बाकी की जो रहती हैं शाखाएँ वो सुरक्षित रहेंगी, ठीक है। तो यहाँ तक आपका अनुकूलन तक कंप्लीट हो गया है आज, ठीक है। अब इस टॉपिक में यानी कि इस चैप्टर में कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट भी हैं, जैसे कि आपका प्रकाश संश्लेषण की क्रिया हो गई, पोषण किसे कहते हैं, और आपके एक आध जो पॉइंट हैं कीट भक्षी पौधे वगैरह, तो इसको फिर मैं आपको नेक्स्ट क्लास में कंप्लीट कराऊंगी, ठीक है। ये एक्स्ट्रा पॉइंट आप लेकर के चलिएगा और इन एक्स्ट्रा पॉइंट से क्वेश्चन पूछे गए हैं इसको, इसीलिए मैं इसको नेक्स्ट क्लास में कंप्लीट कराऊंगी, ठीक है। तो अनुकूलन का जो आपका टॉपिक है इसको अच्छे से तैयार ज़रूर करिएगा, कहीं ना कहीं इस इस टॉपिक से आपको क्वेश्चन ज़रूर इस बार एग्जाम में देखने को मिलेगा, ठीक है। इस पर स्टार बना, बना लेना अगर आप लोग नोट्स बना रहे हैं तो। चलिए तो फिर मिलते हैं आपकी नेक्स्ट क्लास में। और जो थर्ड सेमेस्टर के बच्चे हैं परेशान नहीं होइए, कल या परसों से आपकी क्लासेस भी शुरू हो जाएंगी। Thanks for watching and please like, share and subscribe my channel. Bye, take care.